नमस्कार साथियों, आशा करता हूं कि आप सब स्वस्थ हैं और हमारी इस निरंतर कोशिश का फायदा आप सब तक पहुंच रहा है। आज हम आपके साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा लेकर आए हैं। जो एस्पिरेंट्स हैं न्यायिक सेवा की परीक्षा के, जो छात्र न्यायिक सेवा की परीक्षा देना चाहते हैं, जो लॉ के छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, प्रैक्टिसिंग एडवोकेट्स हैं या आम नागरिक हैं, उन सबके लिए यह चर्चा बहुत महत्वपूर्ण है। हम आज बात करेंगे धारा 10 भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की, यानी कि Section 10 of the Indian Evidence Act 1872। हमने ये शब्द conspiracy हर जगह और हर समय जरूर सुना है, आम चर्चा में भी आता है ये शब्द। ये चर्च हम मूवीज में, टेलीविजन पे, टीवी सीरीज में देखते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, केसेस में पढ़ते हैं। लेकिन जब हम इस conspiracy की बात करते हैं तो इस conspiracy शब्द का अर्थ क्या है, ये conspiracy नाम का जो ऑफेंस है, अपराध है, वो कहां दिया हुआ है और उसके क्या-क्या डायमेंशंस है और सबसे इंपॉर्टेंट बात उसको प्रूव कैसे करा जाए, आज हम इस सब चीजों के बारे में आपके साथ चर्चा करेंगे। देखिए, जब आप इंडियन पीनल कोड की बात करते हैं, यानी कि भारतीय दंड संहिता की बात करते हैं 1860, जो लॉर्ड मैकॉले ने 1860 में ड्राफ्ट करी थी आईपीसी, वहां पे आपको कहीं भी क्रिमिनल conspiracy नामक ऑफेंस या अपराध नहीं मिलेगा, षड्यंत्र का अपराध आपको नहीं मिलेगा। हां, आपको वहां पे सेक्शन 107 अगर आप सेकेंडली देखेंगे तो वहां आपको अबेटमेंट बाय conspiracy जरूर मिल जाएगा, यानी कि अगर कोई कंस्पायर करके, षड्यंत्र करके किसी को, किसी का दुरुत्साहन करता है, अवप्रेरणन करता है, तो उस सिचुएशन में उस व्यक्ति को हम दोषी के तरीके से या अभियुक्त के तरीके से न्यायालय के सामने ला सकते हैं। We can prosecute that person for abetment by conspiracy.
बट 1913 में 1913 की अमेंडमेंट से 1913 की अमेंडमेंट से हमारे पास क्रिमिनल conspiracy का ऑफेंस भी आ गया in the IPC. That was added as chapter 5A. It was a separate chapter, section 120A and 120B. ये दो सेक्शंस ऐड करे गए और क्रिमिनल conspiracy को एज एन ऑफेंस हमने इंट्रोड्यूस करा। क्या है ये ऑफेंस? सबसे पहले देखिए, क्रिमिनल conspiracy यानी षड्यंत्र के लिए बहुत लॉजिकल सी बात है, अगर आपको षड्यंत्र करना है तो आपको एक से ज्यादा व्यक्ति की जरूरत पड़ेगी, यानी कि अगर मुझे किसी के साथ षड्यंत्र करना है तो वह षड्यंत्र तो तब होगा जब एक और व्यक्ति मेरे साथ जुड़ा हुआ होगा। मैं अपने ही आपके साथ षड्यंत्र नहीं कर सकता, बिकॉज मेरी इंटेंशन, अगर मैं एक इंटेंशन बना के बैठता हूं कि मुझे इस व्यक्ति की हत्या करनी है पर मैं हत्या नहीं करता, कोई भी न्यायालय मुझे इसके लिए दोषी नहीं पा सकता। I cannot be tried for merely having an intention to kill someone. No. अगर मैं अटेम्प्ट करता हूं, यानी कि मैंने गोली चलाई और चूक गया निशाना, और ऑफ कोर्स या मैंने गोली चलाई और वह व्यक्ति मर गया, तब मेरे को प्रोसिक्यूट करा जाएगा। लेकिन सिर्फ इंटेंशन बनाने से मेरे को प्रोसिक्यूट नहीं करा जा सकता। हाँ, कुछ इसके उदाहरण भी मिलेंगे जहां पे एक्सेप्शंस हैं आईपीसी के अंदर, पर हम उनकी चर्चा नहीं कर रहे, हम जनरल बात कर रहे हैं कि जब भी हमें षड्यंत्र बनाना होगा, सिर्फ मेरी ही इंटेंशन के लिए आप मेरे को पनिश नहीं कर सकते। लेकिन अगर मेरे साथ कोई और व्यक्ति भी इन्वॉल्व है, मेरे साथ कोई और व्यक्ति भी है, वो मेरे साथ एक व्यक्ति भी हो सकते हैं, सौ व्यक्ति भी हो सकते हैं, अगर वो मेरे साथ हैं और हम सब मिलके एक कॉमन इंटेंशन बनाते हैं, यानी कि if there are two or more persons and they develop a common intention. Common intention मतलब हम सब की मनोस्थिति एक तरीके से बिल्कुल सेम है, हम एक ही चीज चाह रहे हैं, हमारी आशा सिर्फ एक ही है। मान लीजिए हम दो व्यक्ति मिलते हैं और कहते हैं कि इस व्यक्ति ने आ, हमारे पैसे नहीं चुकाए, 25 लाख रुपए का उधार लिया है इस व्यक्ति ने, छह साल हो गए और वह व्यक्ति चुका नहीं रहा है और अब इसने हम पर ही झूठे केस लगा दिए।
हम दो व्यक्तियों से किसी ने उधार लिया है थर्ड पर्सन ने, और वो कहता है, हम कहते हैं कि इस व्यक्ति ने छह साल से पच्चीस लाख रुपए चुराए नहीं और अभी हम पे झूठे केस लगा रहा है। उस दिन ये मेरे घर पर आकर भी बदतमीजी करके गया, मेरे परिवार वालों को धमकी देकर गया, मेरे से अब बर्दाश्त नहीं हो रहा। हम दोनों आज शाम को जब ये अपनी दुकान से घर जा रहा होगा, इसका मर्डर कर देंगे, इसकी हत्या कर देंगे। ये जो हमारे बीच में एक अग्रीमेंट हुआ, जो समझौता हुआ, जो हमारे बीच में ये बात हुई, जहाँ पे हमने एक दूसरे के साथ मिलकर इस बात की पुष्टि कर ली कि हम दोनों की आशा, हम दोनों की मानसिकता एक है कि हम इस व्यक्ति का मर्डर करेंगे, इस व्यक्ति की हत्या करेंगे। कारण कुछ भी हो, कुछ भी कारण हो, जहाँ पे हमने एक अग्रीमेंट कर लिया और वो अग्रीमेंट किसी कॉमन इंटेंशन से डील करता है और उस अग्रीमेंट के थ्रू जहाँ पे हमने वो अग्रीमेंट करा, उस अग्रीमेंट के थ्रू या तो हम कुछ इलीगल काम करने वाले हैं या तो हम कुछ इलीगल करने वाले हैं, जैसे कि किसी की हत्या करना ऑफकोर्स अपराध है, गैरकानूनी, अनाधिकृत है, ये इलीगल है। या तो हम कुछ legal करने वाले हैं। सर legal करने वाले हैं? हाँ जी बिल्कुल legal करने वाले हैं बाय इलीगल मींस, यानी कि गलत रास्ता अपना के हम कुछ सही कार्य करने वाले हैं। कार्य सही है पर रास्ता गलत है। जैसे कि बिल्कुल अपने घर के नक्शे की सैंक्शन लेनी है हमें, पर हम ब्राइब देकर, रिश्वत देकर वो सैंक्शन लेते हैं। तो काम तो सही है, अपने घर के नक्शे की सैंक्शन अथॉरिटी से लेना कोई गलत काम तो नहीं है, मुझे अपना घर कंस्ट्रक्ट करना है, नक्शा पास करवाना है, पर अथॉरिटी में जाके रिश्वत देना, ये हो गया legal काम करवाने के लिए आपने इलीगल मींस का इस्तेमाल करा। जब भी दो या दो से ज्यादा व्यक्ति हों जिनकी कॉमन इंटेंशन बने, जिसमें वो एक अग्रीमेंट कर ले कि या तो वो कोई इलीगल काम करने वाले हैं या कोई legal काम करने वाले हैं इलीगल तरीके से, उसको हम कहते हैं क्रिमिनल conspiracy. उसको हम कहते हैं क्रिमिनल conspiracy. और ये जो क्रिमिनल conspiracy है, ये मैं आपको बताऊँ, ये कोई ऑफेंस करने के लिए भी हो सकती है, यानी कि आपने कोई अपराध करना है, आप उसके लिए अग्रीमेंट कर रहे हैं। यह क्रिमिनल conspiracy कोई सिविल रॉन्ग, सिविल रॉन्ग करने के लिए भी हो सकती है, या ऐसी कोई चीज जो कि प्रोहिबिटेड बाय लॉ है।
फर्क सिर्फ इतना है कि जब आप ऑफेंस की बात करते हैं, जब आप किसी अपराध की बात करते हैं, यहां पे mere agreement will be sufficient. यहां पे mere agreement is sufficient to constitute the offence of criminal conspiracy. यानी कि जब आप कोई अपराध करने के लिए षड्यंत्र बनाते हैं, अग्रीमेंट हुआ, आप मिले कि हत्या कर देंगे इसकी आज शाम को जब ये दुकान से घर जा रहा होगा, तो उस सिचुएशन में आप चाहे वह हत्या करें, चाहे अटेम्प्ट करें या ना करें, हम आपको प्रोसिक्यूट कर सकते हैं और पनिश कर सकते हैं अंडर सेक्शन 120 कैपिटल बी, वहां पनिशमेंट दी हुई है। हम आपको प्रोसिक्यूट कर सकते हैं उस मेयर अग्रीमेंट के लिए, सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ उस समझौते के, उस साठ गांठ के लिए हम आपको प्रोसिक्यूट कर सकते हैं, हम आपको सजा सुना सकते हैं, क्योंकि आपने एक ऑफेंस करने का अग्रीमेंट करा। देखिए, मैं डिटेल्स में नहीं जाऊंगा सेक्शन 120 कैपिटल ए की, मैं एक इंट्रोडक्शन दूंगा ताकि हम Section 10 को समझ सकें, लेकिन ये पॉइंटर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Mere agreement to commit an offence is definitely punishable, but जब हम बात करते हैं सिविल रॉन्ग की या एनीथिंग प्रोहिबिटेड बाय लॉ की, for example breach of contract, जब हम इनकी बात करते हैं, यहां पे सिर्फ अग्रीमेंट से काम नहीं चलेगा, यहां पे अग्रीमेंट प्लस कोई एक्ट होना जरूरी है। आपने ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कर दिया फाइनली, ये होना जरूरी नहीं है, पर कोई act in pursuance of that conspiracy, उस षड्यंत्र को पूरा करने के लिए, अंतिम अंजाम तक पहुंचाने के लिए आपने कोई कृत्य करा, यह बहुत जरूरी है, यह बहुत जरूरी है। जब हम सिविल रॉन्ग या प्रोहिबिटेड बाय लॉ की बात करते हैं, लेकिन अगर हम ऑफेंस की बात करते हैं, वहां पे mere agreement will be sufficient. षड्यंत्र का मतलब क्या हुआ? legal मतलब षड्यंत्र का यह है, लॉजिकली भी सोचो तो यही मतलब निकल के आएगा कि दो या दो से ज्यादा व्यक्ति हैं, आपस में उनका एक अग्रीमेंट हुआ, एक इंटेंशन बनी, कॉमन इंटेंशन बनी, जहां पे उन्होंने अग्री कर लिया कि भाई हम ऐसा कोई कृत्य करने वाले हैं, ऐसा कोई कृत्य करने वाले हैं, या तो एक अपराध है तो मेयर अग्रीमेंट से ही पनिशेबल हो जाएंगे वो, सिविल रॉन्ग है या प्रोहिबिटेड बाय लॉ है तो वहां पर आपको एक्ट भी कोई ना कोई चाहिए होगा उस अग्रीमेंट के साथ साथ। अब हमने conspiracy की बात कर ली, अब आप सोच के देखिए, मैं यह अपने अखबार में, सोसाइटी के व्हाट्सएप ग्रुप पे, या पब्लिक स्पीकर पे जाकर अनाउंसमेंट तो नहीं करूँगा कि मैंने और मैंने मित, मेरे मित्र ने सोचा है कि इस व्यक्ति ने मेरा छह महीने से छह साल से उधार नहीं दिया पच्चीस लाख रुपए का वापस, बदतमीजी कर रहा है ये व्यक्ति, मेरे घर वालों के साथ बदसलूकी करी, मेरे बच्चों को अगवा करने की धमकी दी और मेरे ऊपर ही झूठे केस लगा दिए, मैं तो इससे बहुत परेशान हूँ, मैं तो इसका कत्ल करने वाला हूँ, तुम भी मेरे साथ इसका कर दो, हाँ हाँ जी मैं भी करूँगा क्योंकि मेरे भी इसने वही पच्चीस लाख रुपए में से दस लाख मेरे थे नहीं दिए, पंद्रह लाख आपके थे नहीं दिए, मैं हम दोनों मिलके इसका आज शाम को कत्ल करने वाले हैं। ये मैं जा जाके लोगों को तो बताने नहीं वाला, कहीं पे पब्लिश भी नहीं करने वाला हूँ। इसको प्रूव कैसे करेंगे? ये तो बात कानाफूसी बिल्कुल बंद कमरों के अंदर चुपचाप अकेले में करी जाती है। आप इस बात को प्रूव कैसे करेंगे कि दो या दो से ज्यादा व्यक्ति जो थे जिनके ऊपर आप इल्जाम लगा रहे हो उन्होंने कोई षड्यंत्र रचा है? इस बात को प्रूव कैसे करेंगे? वहाँ हमें section 10 of the Indian Evidence Act का सहारा लेना पड़ेगा। वहाँ हम बात करेंगे section 10 of the Indian Evidence Act. क्या कहता है section 10 of the Indian Evidence Act? देखिए Section 10 अगर आप देखेंगे Indian Evidence Act का, तो सबसे पहली चीज Section 10 हमारे उपयोग में तब आएगा where there is reasonable ground to believe that two or more persons have conspired together or entered into a conspiracy. क्या कहा हमने? Reasonable ground to believe that कोई ना कोई conspiracy है। जब हमें प्राइमा फेसाई ये दिख रहा है कि इन दोनों व्यक्तियों ने कोई षड्यंत्र करा है, जब हमें प्राइमा फेसाई दिख रहा है कि इन दोनों व्यक्तियों ने कोई षड्यंत्र करा है, कोई ना कोई तो यहाँ पे इन दोनों के बीच की मिली भगत है, इन्होंने अपनी कॉमन इंटेंशन को ही एग्जीक्यूट करा है या करने की कोशिश करी है। There exists a criminal conspiracy, there is reasonable ground to believe. हमें विश्वसनीय रूप से इस बात का अंदेशा है कि ये दो या दो से ज्यादा व्यक्ति हैं जिन्होंने कोई ना कोई षड्यंत्र रचा है, कोई ना कोई तो षड्यंत्र उन्होंने रचा है, डेफिनेटली रचा है। किस चीज के लिए रचा है कोई षड्यंत्र? किस चीज के लिए रचा है कोई षड्यंत्र? To commit an offence, to commit an offence और एक्शनेबल रॉन्ग। यहां पे भी हमें सिविल और क्रिमिनल दोनों एलिमेंट्स मिलते हैं। यहां पे भी हमें सिविल और क्रिमिनल दोनों एलिमेंट्स मिलते हैं। हमें रीजनेबल ग्राउंड, विश्वसनीय रूप से ये अंदेशा है कि दो या दो से ज्यादा व्यक्ति ये हैं जिन्होंने कोई ना कोई षड्यंत्र रचा है, क्या करने के लिए, या तो अपराध करने के लिए या कोई एक्शनेबल रॉन्ग यानी कि सिविल रॉन्ग की बात कर रहे हैं हम। कुछ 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 तो इन्होंने ऐसा का, कोई कार्य करने के लिए एक दूसरे के साथ षड्यंत्र रचा है। जब हमारे सामने ये चीज प्रूव हो जाती या हम इस चीज से सेटिस्फाई हो जाते हैं कि कोई रीजनेबल ग्राउंड टू बिलीव है हमारे पास कि ऐसी कोई षड्यंत्र बना है, ऐसी कोई conspiracy हो रही है, उसके बाद हमारे पास जो एलिमेंट आता है वो ये है कि that anything said, done और रिटन, एस डी डब्ल्यू, ये तीन अक्षरों से आप इसको याद भी रख सकते हैं, anything said, done, written, S D W, anything said, done और written by any of such persons. अगर आप देखेंगे बेयर एक्ट में आपको शब्द मिलेंगे सच पर्सन्स। सच पर्सन्स मतलब वो व्यक्ति जिनके ऊपर हमें conspiracy में एंटर करने का विश्वसनीय अंदेशा है, वो व्यक्ति जिनके लिए हमें रीजनेबल ग्राउंड एग्जिस्ट करता है कि इन दोनों व्यक्तियों ने कोई षड्यंत्र करता है। एनीथिंग सेड, कुछ भी कहा हुआ, एनीथिंग डन, कुछ भी करा हुआ, एनीथिंग रिटन, कुछ भी लिखा हुआ, एक तरीके से सारी ही चीजें इसमें इंक्लूड हो जाती। एनीथिंग सेड, डन और written by any of such persons in reference to their common intention. You see, in reference to their common intention. ध्यान से बेयर एक्ट को पढ़ना बहुत जरूरी है। Their common intention, उनकी common intention, in reference to their common intention after such intention was first entertained, in reference to their common intention after such common intention was first entertained.
यानी कि फर्स्ट एंटरटेन्ड का मतलब, अब आप देखिए conspiracy जब मैंने आपको समझाया था तो मैंने बताया था हमारी मानसिकता एक है, कॉमन इंटेंशन है कि हमें उस व्यक्ति का कत्ल करना है। उसने छह साल से हमें पच्चीस लाख रुपए वापस नहीं दिए, धमका रहा है, बदसलूकी कर रहा है, बदतमीजी कर रहा है, घर वालों को तंग कर रहा है, हमें मानसिक तनाव भी दे रहा है, झूठे केस भी हम पे लगा रहा है, हमारी जिंदगी बेहाल कर दी है, इस व्यक्ति को तो हम कत्ल कर देंगे, फिर चाहे हमारा कुछ हो। हम दोनों मित्रों ने ये conspiracy बना ली, षड्यंत्र बना लिया। अब आप एक बात बताइए, आप हमें क्रिमिनल conspiracy या षड्यंत्र के लिए पनिश करना चाहते हैं, पनिश करना चाहते हैं आप हमें क्रिमिनल conspiracy या षड्यंत्र के लिए। Section 10 कहता है that anything said, done और written by any of such persons, हम दोनों ने जो एक दूसरे को कहा, उसके बाद मैंने जाके चाकू खरीदा, सेड जो हमारी बात हुई, डन जो मैंने चाकू खरीदा, एनीथिंग सेड डन, दो एलिमेंट्स यहां पे आ गए ना, anything said done by any of such persons, any of such persons, हो सकता है कहा मैंने और मेरे बिना बोले ही मेरा मित्र चाकू ले आया जाके, by any of such persons. ध्यान से समझने की कोशिश करिए, धीरे धीरे करके और क्लैरिटी आएगी। एनीथिंग सेड डन और written by any of such persons, हम दोनों ने, चाहे मैंने चाकू खरीदा जाकर और व्यक्ति दूसरे मेरा जो मित्र था उसने ये इंटेंशन एक्सप्रेस करी थी, एनीथिंग सेड डन और written by such persons in reference to their common intention. अब मैंने घर जाके लौकी की सब्जी बना के खाई, ये बात कहीं से भी रिलेटेड नहीं है इस conspiracy से, पर हां मैंने घर जाके चाकू खरीदा, घर गया मैं, घर जाते जाते चाकू खरीदते हुए गया, एकदम धारी वाला बढ़िया रामपुरी चाकू खरीद के मैं अपने घर पहुंचा। घर जाके एक चिट्ठी लिखी मैंने कि यदि मेरे को कभी भी कुछ भी हो जाए, अगर मेरे किसी कृत्य से मेरे घर वालों को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, जो भी मैं करूंगा वो अपनी मर्जी से कर रहा हूं। अगर मैंने अपनी जिंदगी में कोई अपराध भी करा जो कि मैं करने की सोच रहा हूं क्योंकि मैं बहुत परेशान हूं, तो मेरे घर वालों को तंग ना करा जाए, क्योंकि इसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मैं हूं और मेरे घर वालों में से कोई भी जिम्मेदार नहीं है। मैं और मेरा मित्र ये कृत्य करने के लिए जा रहे हैं और यदि यदि मेरी मृत्यु हो जाए तो मेरे मरणोपरांत मेरी सारी संपत्ति मेरी धर्मपत्नी के नाम की जाए। इस तरीके का मैंने कुछ लिख दिया, रिटर्न। एनीथिंग सेड, चाकू खरीदना, डन और रिटर्न जो मैंने चिट्ठी लिखी, पत्र लिखा, in reference to their common intention. अब मैं जबरदस्ती में कुछ थोड़ी लिख रहा हूं, ये सारी चीजें जो रिलेट कर रही हैं, किस चीज से रिलेट कर रही हैं? They are referring to the common intention जो हम दोनों मित्रों की है उस व्यक्ति को मारने की।
बट Section 10 कहता है after such intention was first entertained. अगर मैंने रामपुरी चाकू एक शाम पहले खरीदा होता, ध्यान से सुनिएगा इस बात को, अगर मैंने रामपुरी चाकू एक शाम पहले खरीदा होता, मैंने समझ लीजिए कल शाम को एक रामपुरी चाकू खरीदा था और आज दोपहर को मैं कह रहा हूं अपने मित्र से कि यार उस व्यक्ति का तो आज शाम को कत्ल करना ही करना है, उसको तो मारना ही है। सेम सिचुएशन, बट रामपुरी चाकू मैंने एक शाम पहले खरीदा था। Section 10 कहता है रामपुरी चाकू की बात conspiracy के रिलेशन में हमसे करना भी मत, भूल के भी उस रामपुरी चाकू की बात Section 10 के अंदर लेकर मत आ जाना। क्यों? क्योंकि मैं तुम्हें साफ साफ बता रहा हूं, after such intention was first entertained. Sir ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? क्योंकि आप देखिए षड्यंत्र को प्रूव करना वैसे ही बहुत मुश्किल है। अगर आप लोगों के आम, हो सकता है वो रामपुरी चाकू मैंने किसी और चीज के लिए खरीदा हो। मान लीजिए मैंने सब्जी काटने का एक बड़ा तेज चाकू खरीदा, बड़ा सा तेज चाकू मैंने सब्जी काटने के लिए खरीदा, हो सकता है कि मैं वो एक्चुअली मैं सब्जी काटने के लिए इस्तेमाल करने वाला हूं और अगले दिन मैंने गुस्से में आकर उसी से कत्ल कर दिया। That is something separate कि वो मर्डर वेपन है, that is relevant, that is something separate. But conspiracy के लिए आप उस चाकू को इन्वॉल्व नहीं करेंगे। मान लीजिए वो जो पत्र मैंने लिखा था उसमें मैंने लिखा था कि अगर यदि मेरे को कोई कुछ हो जाता है, मैं कारावास में भी चला जाता हूं, मुझे किसी भी सिचुएशन में कुछ हो जाता है तो मेरे घर वाले जिम्मेदार नहीं है। मैंने ऐसे ही वो पत्र दो महीने पहले लिखा था और अब उस पत्र का इस्तेमाल एक्चुअली में आ गया क्योंकि मैंने कोई ऑफेंस कर दिया एक conspiracy के अंडर। Section 10 कहता है उस पत्र की भी बात मुझसे करना मत, बिल्कुल मत करना, क्योंकि उसमें तुम्हारी कॉमन इंटेंशन नहीं दिख रही है। ध्यान से समझिए इस बात को। जब मैं चाकू एक शाम पहले खरीद रहा हूं, जब मैं चाकू एक शाम पहले खरीद रहा हूं, तब मेरे दिमाग में मानसिकता हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। पर जब मैंने किसी और व्यक्ति से उस षड्यंत्र की बात करी, उस इंटेंशन की बात करी, after first time the intention was entertained, उसके बाद के किए हुए कृत्य, उसके बाद के करे गए कार्य, उसके बाद की करी गई चीजें, anything said, done or written by any of such persons in reference to their common intention after such intention was first entertained. जब मैंने पहली बार उस इंटेंशन को बनाया, कॉमन इंटेंशन को बनाया, मेरे मन की मानसिकता की कोई बात नहीं कर रहा है, यह बात हो रही है कॉमन इंटेंशन की, मेरी और मेरे साथ जो षड्यंत्र में मेरे लोग हैं उनकी और मेरी कॉमन इंटेंशन, एक मानसिकता जो हम सब की है। जैसे आप अगर मुझे इस समय देख रहे हैं तो आप सबकी मानसिकता है कि कुछ सीखे कुछ सुने, यह व्यक्ति दरअसल खड़े होके क्या कहना चाहता है, आप सबकी कॉमन इंटेंशन है।
उस कॉमन इंटेंशन की बात करी जा रही है। After such intention was first entertained, जब उस इंटेंशन की पहली बारी बात हुई कि भाई ये करना है हमें, हम दोनों को मिलके उस व्यक्ति का कत्ल करना है, ये हमारी इंटेंशन जब पहली बार बनी, उस पॉइंट के बाद जो भी कहा गया, करा गया या लिखा गया, उसको Section 10 में रेलिवेंट माना जाएगा। उससे पहले की चीजों को हम रेलिवेंट नहीं मानेंगे conspiracy के लिए। क्यों नहीं मानेंगे? बिकॉज तब conspiracy was not afoot, A F double O T. The conspiracy, conspiracy at that time was not afoot, मतलब उस समय conspiracy नहीं चल रही थी, मतलब उस समय conspiracy नहीं हो रही थी। भाई दो व्यक्ति चाहिए इस चीज के लिए, कॉमन इंटेंशन जब बनेगी तभी तो conspiracy की बात करेंगे, वरना कैसा षड्यंत्र, कौन सा षड्यंत्र, तुम बैठे-बैठे जो मर्जी सोचते रहो, षड्यंत्र नहीं बनेगा वो। That time the conspiracy was not afoot. जब मैंने चाकू एक शाम पहले खरीदा, हाँ बात करने के बाद अगर मैं चाकू खरीदता हूं तो conspiracy was afoot, मैं कुछ कर रहा हूं उस conspiracy को अंजाम देने के लिए। Anything said, done or written by any of such persons in reference to their common intention after such common intention was first entertained, it will be a relevant fact. जो भी कहा जाएगा, जो भी लिखा जाएगा, जो भी करा जाएगा, वो एक रेलिवेंट फैक्ट होगा। आप कोर्ट में लेकर जा सकते हैं। क्या करने के लिए कोर्ट में लेकर जा सकते हैं? आप उससे conspiracy भी प्रूव कर सकते हैं, to prove conspiracy, and you can also prove that who are the conspirators. Conspiracy और conspiracy, conspiracy और कॉन्स्पिरेटर्स दोनों की चर्चा है Section 10 में। Conspiracy भी प्रूव कर सकते हैं कि हाँ भाई आपको रीजनेबल ग्राउंड था, विश्वसनीय अंदेशा था कि ये conspiracy षड्यंत्र एग्जिस्ट करता है, लो हमने बता दिया इन रेलेवेंट फैक्ट्स के थ्रू, जो कहा गया, जो करा गया, जो लिखा गया, उसके थ्रू हमने बता दिया कि conspiracy एग्जिस्ट करती है, हाँ भाई इनको प्रोसिक्यूट कीजिए। या हमने ये भी बता दिया कि आपको अंदेशा था कि conspiracy हुई है, हम आपको बता देते हैं कौन-कौन है कॉन्स्पिरेटर्स, देखिए इन्होंने ऐसा कहा था, इन्होंने ऐसा करा था, इन्होंने ऐसा लिखा था, ये लोग हैं कॉन्स्पिरेटर्स। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हमें ध्यान रखनी है वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि जहां पर, जहां पर उस conspiracy की शुरुआत हुई, after this intention, was first entertained, after this intention was first entertained, अगर हम उस समय से देखें और जहां पे conspiracy, see either the conspiracy ended और द ऑब्जेक्ट वाज अचीव्ड। ध्यान से इस बात को समझ लीजिए। अभी तक हम बात कर रहे थे anything said, done or written after this intention was first entertained. यहां पे इंटेंशन को हमने सबसे पहले एंटरटेन करा, वहां से उसके बाद कुछ भी कहा गया, कुछ भी लिखा गया, कुछ भी करा गया, in reference, in reference to the common intention, जो सबकी कॉमन इंटेंशन है, हम उन सब कृत्यों को कहे गए, लिखे गए, करे गए, उन सब चीजों को हम conspiracy को प्रूफ करने के लिए और कॉन्स्पिरेटर्स को प्रूफ करने के लिए एज अ रेलिवेंट फैक्ट मान सकते हैं। धारा 10 भारतीय साक्ष्य अधिनियम साफ रूप से हमें यह बात बता देता है। लेकिन कब तक? मान लीजिए उन सबको गिरफ्तार कर लिया गया, तीन लोग थे, तीनों के तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया before, before the object of the conspiracy was achieved, that means the conspiracy had ended. क्या मतलब इस बात का? अरे conspiracy खत्म हो गई क्योंकि तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया, गिरफ्त में आ गए, कहानी खत्म, कहानी खत्म। अब उनकी इंटेंशन पूरी हुई थी या नहीं हुई थी हमें इस बात से कोई मतलब नहीं है, conspiracy हैज एंडेड। उसके बाद अगर वो कुछ करते हैं हमें उससे कोई मतलब नहीं है। दूसरी conspiracy हो सकती है, एक और फिर से conspiracy वो तीन लोग बना सकते हैं। मान लीजिए हम दोनों ही थे, हम दोनों लोग हैं और हमने एक थर्ड पर्सन को मारने की conspiracy बनाई, वही जिसने हमें पैसे वापस नहीं दिए, जिससे, जिसने हमसे उधार लिया हुआ है, वह हमें पैसे वापस नहीं कर रहा, हमसे बदसलूकी कर रहा है, बदतमीजी कर रहा है, हमने सोच लिया आज शाम को उसका कत्ल कर देंगे। अब हुआ क्या, पीछे खड़ा हुआ एक व्यक्ति था, उसने सुन लिया कि अरे दो ऐसी बात कर रहे हैं, पुलिस थाने में गया, थाने वाले आए और उन्होंने हमें पकड़ लिया। वह व्यक्ति इतना चालाक, उसने ऑडियो रिकॉर्डिंग कर ली फोन से कि देखो ये लोग बोल भी रहे हैं, मैं ऐसी कोई झूठी अफवाह नहीं फैला रहा। वह आए पुलिस अफसर, उन्होंने कहा देखो भाई ऐसी रिकॉर्डिंग भी मिली है तो तुम तो इसका मारने, इसको मारने जा रहे हो। सीआरपीसी हमें कहता है that first duty of the police officer is to prevent the commission of a cognizable offence. आमतौर पे हम सबको नहीं पता। The duty, first duty of the police officer is not just to register the FIR, it is to prevent the commission of a cognizable offense. मैं तुम्हें गिरफ्तार कर रहा हूं क्योंकि तुम तो ऑफेंस करने वाले हो भाई, तुम मारने वाले हो उसे। मान लीजिए conspiracy एंडेड, मान लीजिए there were 4-5 people, unfortunately they were conspiring to wage war against a particular country in which they are residing.
and they are arrested, the conspiracy has ended. फिर से conspiracy बनाए, वो फिर से साठ-गांठ बनाए, फिर से षड्यंत्र रचे, तू ये कर, तू ये कर, मैं ये करूंगा, मैं ऐसा करूंगा, तब तो हो सकता है कि उनको, उनकी conspiracy फिर से शुरू हो जाए। मतलब ध्यान से समझिए, after the intention was first entertained, anything said, done and written in reference to common intention, that will be admissible till the time either the conspiracy has ended or object is achieved. मतलब मैंने, मैंने और मेरे दोस्त ने जाके कत्ल कर दिया, बात खत्म वहां पे। उसके बाद मैं कुछ भी कहता रहूं, यार मैं तो सोच रहा था कि इसको दो बारी चाकू से मारूंगा, मैं तो एक ही बार मार पाया, ये तो एक ही में ढेर हो गया। अब मैं जो ये बात कह रहा हूं ये भी हमारी, आप देखेंगे, कॉमन इंटेंशन से ही रिलेट करती है, but that object has already been achieved. वह कार्य ऑलरेडी संपूर्ण हो चुका है। जब वह कार्य ऑलरेडी संपूर्ण हो चुका है, conspiracy वहां खत्म हो गई, conspiracy वहां खत्म हो गई। मतलब कि when the conspiracy was afoot, जब वह conspiracy चल रही थी, हम सिर्फ उसी समय जो कहा गया, जो करा गया, जो लिखा गया, उसकी बात करेंगे, अदरवाइज हम और किसी भी चीज की बात नहीं करेंगे under Section 10 as a relevant fact to prove existence of conspiracy और who are the conspirators. सीधी साफ बात। और किसी, और किसी पर्पस के लिए हम उसे यूज करना चाहें, मुबारक हो, बहुत अच्छी बातें करिए, पर conspiracy को प्रूव करने के लिए या कॉन्स्पिरेटर्स को प्रूव करने के लिए हम नहीं यूज करेंगे। हम सिर्फ अपना दायरा यहां से यहां तक रखेंगे, उसके बाद और उससे पहले कुछ नहीं, nothing at all. Section 10 साफ साफ हमें यह बात बता रहा है, बिल्कुल साफ तरीके से हमें यह बात बता रहा है Section 10। अगर आप इलस्ट्रेशन देखेंगे जो आपको Section 10 के साथ दी गई है under the Indian Evidence Act, उस इलस्ट्रेशन में आपको साफ साफ मिलेगी एक बात लिखी हुई। आइए उस एग्जाम्पल को डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। देखिए, रीजनेबल ग्राउंड एग्जिस्ट करता है। किस चीज का रीजनेबल ग्राउंड एग्जिस्ट करता है? That there are a few persons, few persons मतलब ऑफ कोर्स एक से ज्यादा है, और जहां पे एक से ज्यादा हो गए यानी कि दो या दो से ज्यादा हो गए, conspiracy हो सकती है। Few persons are there who have engaged in a conspiracy to do what? To wage war against the government of India. ये इलस्ट्रेशन दिया हुआ है आपको Indian Evidence Act में, to wage war against the government of India. अच्छा जी, अब आप ध्यान से इस एग्जाम्पल को सुनिए, मैं उसको मोल्ड भी करूंगा ताकि आपको ढंग से समझ आए। मान लीजिए ए जो थे वो भाई साहब हैं हमारे लीड कॉन्स्पिरेटर, मतलब इन्हीं के दिमाग में ये घृणापूर्वक अपराध करने का इंटेंशन सबसे पहले आया।
उन्होंने ये बात बी को बताई, उन्होंने ये बात बी को बताई। अब बी महाशय जो थे उन्होंने सी को कांटेक्ट करा, जो कि एक कंट्री दूसरी कंट्री में है, कंट्री X समझ लीजिए, कंट्री X में है। उन्होंने यहाँ पे क्या करा, बॉम्ब जो एक्सप्लोजिव्स थे वो प्रोक्योर करे। सी ने कहा भाई हो सकता है मैं बुलेट प्रूफ जैकेट की भी जरूरत पड़े, तो उन्होंने डी को कांटेक्ट करा। वो कहाँ थे? वो थे कंट्री वाई में, और उन्होंने वहाँ पे बुलेट प्रूफ जैकेट्स, उन्होंने वहाँ से कंट्री नंबर वाई से वो जैकेट्स खरीदी। अब डी ने सोचा है बुलेट प्रूफ जैकेट्स वगैरह तो ठीक है, मुझे ऐसा लगता है कि हमें नाइट विजन, अ, ग्लासेस या गॉगल्स भी चाहिए होंगे। अच्छा, तो उन्होंने क्या करा, मिस्टर ई को कांटेक्ट करा। ई जो थे वो दूसरी कंट्री में थे, वो कौन सी कंट्री में थे, वो कंट्री जेड में थे। उन्होंने क्या करा, वो नाइट विजन ग्लासेस जो थे वो प्रोक्योर करे वहाँ से, कंट्री नंबर जेड से। क्या ई भाई साहब सी से मिले थे? नहीं। क्या डी भाई साहब बी से मिले थे? नहीं। क्या डी और सी की बात हुई थी? हाँ बात हुई थी। पर क्या ई और सी में कोई कांटेक्ट था? नहीं था। क्या सी और ए में कोई कांटेक्ट था? नहीं। क्या सी, डी और ई कभी ए से मिले थे? नहीं। तो क्या कहेंगे वो? नहीं नहीं, हमने तो सिर्फ बुलेट प्रूफ जैकेट्स ली थी, मैंने तो सिर्फ नाइट विजन ग्लासेस लिए थे, इसमें कौन सी गलत बात है भाई? No, you are all acting under a common intention. You have not met Mr. A, who is the lead conspirator. Fine. But we don't care about it. You all, all of you are part of executing the same common intention of committing this heinous offense of waging war against the government. You are all part of this common intention. आप सब उस सेम आशा, उस सेम मोटिव, उस सेम लक्ष्य के साथ काम कर रहे हैं। आप सब conspiracy का पार्ट हैं। आप सब सेम कार्य कर रहे हैं, आप सबको सेम ऑफेंस के लिए पनिश करा जाएगा। क्योंकि मिस्टर सी तो कहेंगे कि मैं तो कंट्री X का रहने वाला हूँ, मेरे को तो वहाँ पे पनिश कर, नहीं, absolutely not. You are committing an offence within India. There is a preparation to commit war, wage war against the government of India. You will be punished because आप सबकी सेम मानसिकता है, आप सबकी सेम मानसिकता है। सब लोग ए से मिले क्या नहीं मिले, पर मानसिकता सबकी एक है, सबका लक्ष्य, सबका गोल एक ही है। Anything said, done or written by any of such persons in reference to their common intention. सबको ये तो पता है ना कि जो नाइट ग्लासेस लिए जा रहे हैं वो भाई you have to wage war.
एक और एग्जाम्पल पे आते हैं और क्लैरिटी, एक और एग्जाम्पल पे आते हैं। मान लीजिए there are two persons A and B, there are two persons A and B. ये जो मिस्टर बी हैं, he has been accused of an offence, he has been accused of offence, मतलब he is an accused person. Mister B, they both are friends, दोनों दोस्त हैं, लेकिन बी अभियुक्त हैं किसी एक पर्टिकुलर केस में, जमानत पे बाहर छूटे हुए हैं। अब क्या हुआ, ये ए और बी एक दिन एक पर्टिकुलर रोड से कहीं जा रहे थे। ए और बी दोनों एक साथ एक स्कूटर पे किसी रोड से जा रहे थे और यहाँ पे इन्हें जो एसएचओ साहब थे, बड़ा बाबू साहब थे, वो यहाँ पर उन्हें खड़े हुए मिल गए। कुछ काम कर रहे थे एसएचओ साहब, रोड पे खड़े हुए मिल गए। एग्जाम्पल है, जब एसएचओ साहब मिले तो ए और बी ने कहा एसएचओ साहब को कि भाई जरा बड़ा बाबूजी इसको रफा दफा करिए मामले को, जो भी बात होगी हम आपसे समझ लेंगे, जैसा भी होगा जो भी होगा हम आपसे समझ लेंगे, साहब इसको खत्म करो, हमारी जीवन का सवाल है, मेरा दोस्त भी है, मान लीजिए। बी ने भी बड़ी बड़ी मिन्नतें करी कि साहब इसको खत्म कर दीजिए प्लीज। अपराध करने की कोशिश थी, रिश्वत ऑफर कर रहे हैं आप पब्लिक सर्वेंट को, यह अपराध है। साहब इसको खत्म करिए इन्वेस्टिगेशन को प्लीज, जो भी होगा हम समझ लेंगे, जैसा भी होगा हम देख लेंगे, जनाब खत्म करो खत्म करो। ये बात है दोपहर के तीन बजे की, ये बात है दोपहर के तीन बजे की। उसी दिन मान लीजिए सेम डे शाम को साढ़े छह बजे जो ए महाशय हैं वो पुलिस स्टेशन पहुँचे एसएचओ साहब के पास और ए ने एसएचओ साहब को एक एनवेलप दिया which had money in it. क्यों भाई, क्यों भाई? अब दोनों को पकड़ लिया गया conspiracy के लिए। अब पूछा गया कि भाई ये पैसे दिए थे, तो उसने कहा कि पैसे दिए थे तो क्या हो गया, मैंने एसएचओ साहब को दे दी, मेरा मन था, या उन्होंने उधार लिया था। एसएचओ साहब कहते मैंने तो कोई उधार लिया ही नहीं था ऐसा कुछ भी। क्वेश्चन बेसिकली ये आया कि ये जो पैसे देने का कृत्य करा आपने, और यहाँ पे जो दोनों लोगों ने मिलके कॉमन इंटेंशन दिखाई अपनी कि हमें एसएचओ साहब से जो बी के खिलाफ केस है उसको रफा दफा करवाना है, क्या वो conspiracy का पार्ट है? ए तो ये चीख चीख के कह रहे हैं कि भाई मेरे ऊपर थोड़ी केस लगा है, मैंने थोड़ी कुछ करा है, मुझे क्यों पकड़ा भाई? नहीं।
आप conspiracy का पार्ट है। बी कह रहे हैं कि भाई मैंने तो सिर्फ बात करी थी, कोई कार्य तो मैंने करा ही नहीं उससे रिलेटेड, मुझे क्यों पकड़ा? भाई ए गया, मुझे क्या पता ए क्यों गया। नहीं सर, आपको बिल्कुल पता है ए क्यों गया। हम आपको कैसे बचने दे सकते हैं? क्यों? क्योंकि आपने अपनी कॉमन इंटेंशन यहां पे दिखा दी। यहां पे वो स्टार शुरू हो जाता है जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था। यहां पे वो स्टार शुरू हो जाता है जहां पे the intention was first entertained. This was the place जहां हमें पता चल रहा है इंटेंशन वाज फर्स्ट एंटरटेन्ड, और यहां पे आपने क्या कर लिया, यहां पे conspiracy या तो जब आप अरेस्ट हो गए खत्म हो गई, या ऑब्जेक्ट जब अचीव हो गया तब खत्म हो गई। तो एनीथिंग सेड, डन और written by any of such persons in reference to their common intention, पैसे जाके दे रहे हो, यहां पे रिश्वत की बात कर रहे हो, सीधी सीधी बात है, आपने जाके रिश्वत दी है, कॉमन इंटेंशन का पार्ट है, conspiracy प्रूव हो गई, बिल्कुल conspiracy प्रूव हो गई। Here the conspiracy was afoot, यहां पे conspiracy अभी भी चल रही थी, ना खत्म हुई थी ना ऑब्जेक्ट अचीव हुआ था। जब आप अरेस्ट हो गए तो चलिए तब conspiracy खत्म हो गई, लेकिन आपने उससे पहले जो पैसे ऑफर करे, that is something which has been done in reference to your common intention. It will be a relevant fact, it will be used under section 10, धारा 10 में इसका इस्तेमाल करा जाएगा conspiracy और कॉन्स्पिरेटर्स को प्रूव करने के लिए। एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग केस और क्वींस बेंच का डिसीजन है 1844 का, R versus Blake and Tye. यहां पे और स्पष्ट हो जाएगा कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं। This is an 1844 decision of the Queen's Bench, English case है ये, R versus Blake and Tye. यहां मिस्टर ब्लेक हैं जो कि कस्टम्स ऑफिसर है, कस्टम्स जो पोर्ट है वहां पे ऑफिसर हैं। जो टाई हैं वो कौन है? वो एजेंट है इंपोर्टर के। जो मिस्टर टाई हैं, he is the agent of the importer. अब देखिए ये कस्टम्स हाउस है, कस्टम्स हाउस है, ये बेसिकली पोर्ट है, यहाँ ये सारा ओशन है, सी है, पानी है। यहां पे स्थित है mister Blake as the customs officer. जो मिस्टर टाई हैं वो कौन है? एजेंट है। किसके एजेंट है? इंपोर्टर के। अब इंपोर्टर महाशय कहीं यहां पर हैं, These pictographical representations ये बहुत हेल्प करती हैं, इनको ध्यान से समझिएगा और साथ साथ बना सके तो बहुत ही अच्छी बात। अब सामान जो है, जो गुड्स हैं, वो इस दिशा से आ रहे हैं। गुड्स जो सामान है वो आ रहा है और वह सामान अल्टीमेटली इंपोर्टर के पास पहुंचना है, क्योंकि सामान इंपोर्टर ने इंपोर्ट करा है, बाहर देश से मंगवाया है। जब आप बाहर देश से सामान मंगवाएंगे तो कस्टम्स ड्यूटी जो होती है, टैक्स होता है, आपको देना पड़ेगा। सबको ड्यूटी देनी पड़ती है। वो एयरपोर्ट पे देखते हैं ना, ड्यूटी फ्री, जहां पे ड्यूटी नहीं लगी हुई उस सामान पे तो थोड़ा सस्ता मिल रहा है आपको। लेकिन जब आप इंपोर्ट करते हैं तो आपको एक कस्टम्स ड्यूटी देनी पड़ती है। अब जो एजेंट महाशय हैं, उन्होंने और मिस्टर ब्लेक ने साथ में ये षड्यंत्र बना लिया कि जरा सर मिस्टर ब्लेक जी आप थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए, क्यों मुझे और मेरे मतलब इतने ज्यादा पैसे देने, मतलब ऐसे तो नहीं, इंपोर्टर साहब भी मेरे पे प्रेशर डाल रहे हैं कि भाई तुम एजेंट किस बात के हो, जरा कोई इलीगल काम करो और मेरी कस्टम्स की जो ड्यूटी है वो बचाओ। अब ये ऑफेंस करने का दोनों ने आपस में अग्रीमेंट कर लिया। मिस्टर ब्लेक ने कहा कोई बात नहीं, अगर आप ऐसा कहते हैं तो हम जो आपका सामान है, देखो सब तो मैं माफ नहीं कर सकता, टू थर्ड सामान पे तो ड्यूटी लगेगी, पर जो बचे वो तुम्हारे लिए फायदा। एक तिहाई सामान पे वन थर्ड जो गुड्स है मैं आपको उस पे ड्यूटी माफ कर देता हूं। मतलब मैं ये बताऊंगा ही नहीं कि एक तिहाई सामान आया है, आप इसे ऐसे ही ले जाओ बिना ड्यूटी दिए। मैं फैक्चुअल सिचुएशन को अज्यूम कर रहा हूं, I am just trying to give you a better representation. मान लीजिए उन्होंने ऐसा कहा कि एक तिहाई सामान तुम ऐसे ले जाओ, मतलब बेसिकली जो कहा है कि कुछ सामान ऐसे ही ले जाओ बिना कस्टम्स की ड्यूटी दिए। अच्छा जी, बहुत अच्छी बात है, इंपोर्टर जी भी खुश और एजेंट साहब भी खुश, दोनों को पकड़ लिया गया, क्योंकि सामान का वजन भी करा जाता है, तो जब दिख रहा है कि वजन ज्यादा है, ड्यूटी कम पे दी जा रही है, तो पकड़े गए, किसी तरीके से वो पकड़े गए। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट बात क्या है, दो चीजों को एविडेंस में एंटर करा गया। There were two things that were entered as evidence. ध्यान से इस बात को सुनिएगा। एक तो हमारे पास जो एंट्री करी गई वो थी काउंटर फॉइल, जो चेक बुक के शुरुआत में होता है काउंटर फॉइल, जहां पे पैसे किसको दिए या किसने दिए उस तरीके की चीज लिखी जाती है। तो बेसिकली काउंटर फॉइल जो था उसको एंटर करा। उससे काउंटर फॉइल से क्या पता चल रहा था कि मिस्टर ब्लेक महाशय जो है उन्होंने पैसे खाए हैं। जो मिस्टर ब्लेक महाशय हैं उन्होंने कोई पैसे खाए हैं, ये पता चला।
उस काउंटर फॉइल को हमने एज एन एविडेंस एंटर करा। साथ में जो उनकी किताब थी जहां पे गुड्स और कस्टम ड्यूटी कितनी ली गई, उसको जो उसकी जो एंट्री थी उसको एविडेंस में लाया गया कि भाई देखिए इन्होंने गड़बड़ करी है, गुड्स इतने हैं, ड्यूटी इतनी होनी चाहिए, और इन्होंने एंट्री देखो जरा कितने गुड्स की करी और कितनी ड्यूटी ली है। वही तो वो कर रहे थे ना, और उसके लिए उन्होंने देखो पैसे खाए, काउंटर फॉइल पता चल रहा है। अभी दोनों चीजें एविडेंस में एंटर हो गई। कोर्ट ने कहा, ध्यान से सुनिएगा, कोर्ट ने कहा मान लिया ये जो एंट्री हुई है ये साफ साफ बताती है कि conspiracy थी, हम इसको तो मान लेंगे, हम इसको तो मान लेंगे, पर, पर किसी भी हाल में हम काउंटर फॉइल को एज एविडेंस एंटरटेन नहीं करेंगे। अंडर Section 10 conspiracy, षड्यंत्र के लिहाज में वो जो काउंटर फॉइल है ना, उसको हम कहीं भी एविडेंस में एंटर नहीं करेंगे। जनाब क्यों नहीं करेंगे आप? वो इसीलिए नहीं करेंगे क्योंकि काउंटर फॉइल conspiracy की बात नहीं करता है। Conspiracy का जो ऑब्जेक्ट था वो अचीव कर लिया गया है, गलत एंट्री करी और conspiracy का object has been achieved. Counter foil तो सिर्फ ये बात बताता है कि जो conspiracy करने के बाद के जो पैसे लिए गए हैं, या मिस्टर टाई ने जो पैसे दिए हैं, या दोनों ने जो भी पैसे लिए हैं, उस conspiracy का जो लूट का माल है वो किसने कैसे खाया, वो conspiracy का पार्ट कहां है भाई? That is not a part of the conspiracy. That is only telling us what, what plunder has been shared. वो conspiracy का पार्ट नहीं है, वो conspiracy का पार्ट बिल्कुल भी नहीं है। The object has been achieved. That is not a part of the conspiracy at all. That time the conspiracy was not afoot. तब conspiracy नहीं चल रही थी जब वो काउंटर फॉइल में एंट्री करी गई। ये तो सिर्फ ये बता रहे कि किसने कितने पैसे लिए, उसके बाद हमें उससे कोई मतलब ही नहीं। Conspiracy हुई है Section 10 में, वो देखो ना। वो काउंटर फॉइल और बहुत चीजों के लिए रेलिवेंट हो सकता है, ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स वो बहुत रेलिवेंट है, बट क्या Section 10 में रेलिवेंट है? The answer is no. क्या वह फैक्ट Section 10 में रेलिवेंट है? The answer is no. That is not relevant in Section 10 at all, at all, not relevant under Section 10 at all. That time the conspiracy was not afoot. वो तो सिर्फ ये बता रहा है कि उसने जो, जो लूट का माल है वो किसने कितना खाया, सीधी सीधी बात है। किंग एम्परर वर्सेस मिर्जा अकबर, बहुत important case, another very important decision, Mirza Akbar versus King Emperor. This is a 1940 decision of the Privy Council. Mirza Akbar versus King Emperor.
यहां पे एक महिला थी मेहर तेजा, इन महिला के हस्बैंड थे Ali Aksar. She was married to Ali Aksar. That means Ali Aksar is the husband, she is the wife. लेकिन इन मोहतरमा का एक शख्स थे मिर्जा अकबर, उनके साथ अफेयर चल पड़ा। He is the paramour, extra marital affair with Mirza Akbar. अब क्या हुआ, इन दोनों के बीच में कुछ चिट्ठियां थी, वो भी एक्सचेंज हुई, जहां पे एक दोनों ने, एक दोनों ने, मेहर तेजा जी ने और मिर्जा अकबर जी ने एक दूसरे के लिए अनंत महासागर जितना प्यार दिखाया, बताया कि वो एक दूसरे से कितनी बेइंतहा मोहब्बत करते हैं। ये भी बताया, ये भी बताया कि उनको जो अली अक्सर साहब हैं, उन जो रास्ते का कांटा बन गए हैं उनके लिए, उनको रास्ते से हटाना है, शार्प शूटर एंगेज कर लेते हैं। इस तरीके की तमाम बातें हमें मिल गई और उन्होंने शार्प शूटर एंगेज भी कर लिया उमेर शाह के नाम से, उमेर शाह, उमेर शेर, सॉरी, उमेर शेर के नाम से शार्प शूटर एंगेज भी कर लिया उन्होंने। शार्प शूटर साहब ने अपना काम भी कर दिया। दो चीजें एविडेंस में आई, सबसे पहले तो लेटर आए, दूसरा जो मिर्जा अकबर साहब थे उन्होंने मैजिस्ट्रेट साहब को भी अपनी कन्फेशनल स्टेटमेंट में ये बातें कही। कोर्ट ने कहा जो लेटर है वो Section 10 के लिए रेलिवेंट है, लेकिन जो मैजिस्ट्रेट साहब को कही गई बात है वो Section 10 के लिए रेलिवेंट नहीं है। आंसर आप सब समझ गए होंगे, क्योंकि उस समय conspiracy चल रही थी। Their common intention was entertained at that time. That is something which was written or something which was done by the sharpshooter. वहां पे समझ आता है conspiracy चल रही थी। मैजिस्ट्रेट साहब को जब स्टेटमेंट दी तब तो अरेस्ट हो चुके थे भाई, तब कौन सी conspiracy चल रही थी? Conspiracy खत्म हो गई थी, conspiracy खत्म हो गई थी।
Very important decision. Conspiracy तब खत्म हो गई थी, तब हम Section 10 में उसको रेलिवेंट नहीं करेंगे। वह स्टेटमेंट वैसे जितनी मर्जी रेलिवेंट हो, Section 164 सीआरपीसी अगर आप देखेंगे, प्रेजेंट सीआरपीसी 1973 की, उस हिसाब से वो स्टेटमेंट जितनी मर्जी रेलिवेंट हो, confessional statement, we are not concerned with that. Section 10 Evidence Act में रेलिवेंट है? The answer is no, it is not at all relevant under Section 10 of the Indian Evidence Act, because उस समय conspiracy चल ही नहीं रही थी। देखिए एक और डिसीजन है, state of Tamil Nadu versus Nalini, जो राजीव गांधी जी का असैसिनेशन केस है। वहां पे कोर्ट ने एक बात कही कि आपको सिर्फ मेयर नॉलेज है, you just have mere knowledge of conspiracy, mere knowledge of conspiracy that is not sufficient at all. There has to be what? Meeting of minds. Mere knowledge of conspiracy is not sufficient कि आपको सिर्फ पता है कि ऐसी कोई conspiracy है। There has to be meeting of minds. Common intention पता चलनी चाहिए। एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्टिव है, सबकी कॉमन इंटेंशन है, ये करना है। Kehar Singh versus Delhi administration, in that is the Indira Gandhi assassination case. Kehar Singh versus Delhi administration, उसी में भी, उस केस में भी इसी तरीके की बात कही गई थी। This is one of the rarest of rare cases जहां पे death penalty was pronounced. Kehar Singh versus Delhi administration, that conspiracies are hatched in secrecy. वहां पे बेसिकली उन दो व्यक्तियों को छत पे खड़े हुए देखा था रात के अंधेरे में बात करते हुए, तो कोर्ट ने यही कहा था conspiracies are hatched in secrecy. ये जो षड्यंत्र है उनका जन्म जो है बिल्कुल सीक्रेसी में चुपचाप बंद दरवाजों के पीछे होता है। आपको आमतौर पे लोग conspiracy करते हुए सड़क पे चलते हुए नहीं दिखेंगे। इनको प्रूव करने के लिए बहुत बारीकी से फैक्ट्स को अप्रिशिएट करना जरूरी है। Section 10 वही तो बता रहा है, anything said, done और written by any of such persons in reference to their common intention after such common intention was first entertained. So what was said, done or written will be a relevant fact after such intention was first entertained, but there has to be that common intention, meeting of minds. Section 10 को हमने सिंप्लीफाई करने की कोशिश करी, थोड़ा एलैबोरेट भी करा, कहीं ना कहीं कुछ एग्जाम्पल समझने की कोशिश करी कैसे हमें चीजों को समझना चाहिए कि conspiracy का जो अपराध है उसको हम प्रूव करने जाएंगे तो क्या-क्या रेलिवेंट फैक्ट्स, कौन से कौन से तथ्यों का हम इस्तेमाल कर सकते हैं कोर्ट के अंदर, कौन से तथ्यों पे हमें ध्यान देना चाहिए जब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। हमें जरूर बताइएगा कि आपको ये सेशन कैसा लगा, and we hope that you all are liking our effort and are benefiting from it. We'll see you very soon with another very interesting session. Till that time, thank you so much.